हे गाइस, तो आज इस वीडियो में आप देखोगे इस F2L Case को सॉल्व करने के 20 तरीके। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और मेरे को बताना कि आपको इन 20 में से कौन-कौन से केसेस पहले से पता थे और कौन से आपने इस वीडियो से सीखे। गिव अवे अलर्ट। तो अगर आप इस वीडियो में कमेंट करके ये बताते हो कि आपने कौन-कौन से केसेस इस वीडियो से सीखे और कौन-कौन से आपको पहले से पता थे, और इसके बाद पिन कमेंट में मैं एक पोस्ट का लिंक दूंगा, उसमें भी जाके आप सेम कमेंट करते हो तो आपकी एंट्री हो जाएगी एक गिव अवे में और आप में से कोई भी एक लकी विनर सेलेक्ट किया जाएगा जिसको मेरी तरफ से एक सरप्राइज़ मिलेगा। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं पहले तरीके से। और हाँ, जितने भी तरीके मैं इस केस को सॉल्व करने के लिए बताऊंगा उन सबको आप इस केस को सॉल्व करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो केस है ये इसका मिरर केस ही है। तो अब हम बढ़ते हैं पहले तरीके की तरफ, जो होगा कुछ ऐसा कि हम पहले इसको रखेंगे यहाँ पे, उसके बाद करेंगे स्लेज हैमर, और उसके बाद हमारा ये F2L इस तरीके से पेयर हो चुका है, इसे यहाँ पे रख के यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। तो ये काफ़ी सिंपल और इफेक्टिव तरीका है। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट तरीका भी मेरे को काफ़ी बढ़िया लगता है। इसमें हम सबसे पहले इस तरीके से एफ प्राइम करेंगे और इस कॉर्नर को यहाँ पे रखेंगे। फिर उसके बाद इस एज और इस कॉर्नर को पेयर करेंगे कुछ इस तरीके से। एज को ऊपर लाए, यहाँ पे लाके वापस कॉर्नर को ऊपर लाए, तो ये हमारा पेयर हो जाएगा। और उसके बाद इस तरीके से you to करके इसे यहाँ पे लगा दिया और एफ करके इस तरीके से इसे यहाँ पे इंसर्ट कर दिया और ये सॉल्व हो गया। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट तरीके पे। तो इस तरीके में पहले हम आर और डी मूव्स को लगा के इन दोनों को पेयर करेंगे, फिर इसको यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो जो सबसे मेन पार्ट है वो ये है कि हम इनको पेयर किस तरीके से कर रहे हैं। तो देखो किस तरीके से, पहले हमने आर प्राइम करके कॉर्नर को नीचे लाए, फिर उसके बाद डी प्राइम करके कॉर्नर को यहाँ लाए और एच को फिर यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। 1 2 3, ये तीन मूव लगा के। फिर उसके बाद वापस से डी किया और उसके बाद आर करने पे हमारा ये पेयर हो चुका है। अब इसको हम यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। और पर्सनली ये वाला तरीका ही मुझे एग्जीक्यूट करने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये जो अगला तरीका है ये मैं कभी सॉल्व में तो नहीं यूज़ करूँगा, लेकिन फिर भी मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, इसलिए मैंने सोचा इस वीडियो में आपको दिखाने का। इसमें हम सबसे पहले करेंगे एल और आर, उसके बाद इन दोनों को हम पेयर करेंगे कुछ इस तरीके से, एफ यू एफ प्राइम, ये पेयर हो गया। अब इसे यहाँ पे लगा दिया और हमने कर दिया आर प्राइम, और ये जो हमने मूव किया था स्टार्टिंग में एल, उसका रिवर्स कर दिया एल प्राइम, और ये हमारा सॉल्व हो गया। तो अगला तरीका है कुछ इस तरीके से, हमने किया आर फिर you to. अब हम इन दोनों को पेयर करेंगे बी मूव्स का यूज़ करके। देखो हमारा हैंड कुछ इस पोजीशन में है, हमने किया बी यू बी प्राइम और ये हमारा पेयर हो गया। उसके बाद हमने इसको यहाँ पे लगा दिया यू करके और उसके बाद आर प्राइम, और ये सॉल्व हो गया। तो नेक्स्ट तरीका है कुछ इस तरीके से, हम पहले इन दोनों को पेयर करेंगे तीन मूव्स में। देखो कैसे, 1 2 और 3, हमने किया आर बी और एल और ये पेयर हो गया। अब इसे यहाँ पे हमने इस तरीके से मैच कर दिया। अब इसे वापस इंसर्ट करने से पहले हमें दो मूव्स और करने हैं, जो कि पहला होने वाला है ये एल प्राइम और उसके बाद हमें करना है बी प्राइम। अब ये सारा पार्ट हमारा सॉल्व हो गया। अब हमें करना है आर प्राइम और ये हमारा इंसर्ट हो गया। अब जो अभी अभी हमने तरीका यूज़ किया है इसे सॉल्व करने के लिए, हम फिर से वही तरीका यूज़ करेंगे, लेकिन वो थोड़ा फिंगर ट्रिक फ्रेंडली होगा। तो वो तरीका है कुछ इस तरीके से, हमने किया पहले एम, उसके बाद यू करके इसे यहाँ पे ले आए और अब इन दोनों को पेयर करा और यहाँ पे लगा दिया।
और उसके बाद वापस से एल प्राइम, फिर यू प्राइम करके अब इस वाली एच को वापस से हम इंसर्ट कर देंगे एम प्राइम करके। तो इसमें हम बेटर फिंगर ट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं और ये थोड़ा उसे फास्ट है। तो जो हम नेक्स्ट तीन तरीके देखने वाले हैं इस केस को सॉल्व करने के, वो कुछ ऐसे होंगे कि हम इसको एक अलग केस में कन्वर्ट करेंगे जो सिंपल केसेस होंगे और फिर उन केसेस को हम सॉल्व करेंगे। तो ये तरीका कुछ इस तरीके से होने वाला है कि इन दोनों को यहाँ पे रख के किया हमने are U two R prime, उसके बाद यू करने के बाद हमें ये वाला केस मिल चुका है जिसको आपको सॉल्व करना आता ही होगा। इसको हम सॉल्व करते हैं कुछ इस तरीके से, इस कॉर्नर को पीछे ले जाके इन दोनों को ऐसे पेयर कर दिया और उसके बाद इसे यहाँ पे हम इंसर्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से और हो गया। अगला तरीका है आर करने के बाद हम इस कॉर्नर को यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे इस तरीके से, फिर you to करके इस एज को यहाँ पे लाएंगे और इस वाले केस को सॉल्व कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। अब नेक्स्ट तरीका है कि you to करके इन दोनों को यहाँ पे रखना है, उसके बाद करना है आर यू आर प्राइम और you prime. इस तरीके से हमें ये वाला केस मिल जाएगा। अब इसको सॉल्व करने का तरीका बहुत ही सिंपल है, इस एज को हम निकालेंगे इस तरीके से, you to करके इसे यहाँ पे रखा और उसके बाद आर प्राइम, ये हमारा पेयर हो चुका है और इस पेयर को अब हम यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। इस केस को सॉल्व करने के अब जो हमारे नेक्स्ट तीन तरीके हैं ना, उसमें हमें सीखने को मिल सकता है ब्लॉक बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले हम करेंगे आर यू प्राइम आर, उसके बाद you to. तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये वाइट वाली लाइन आ चुकी है एक, ये हमारा एक कॉर्नर है और जो हमारा मिडल वाली जो एजेस हैं वो ये इस तरीके से लाइन बना रही है। अब हम क्या करेंगे, are to करके यू प्राइम किया, ये वाली लाइन यहाँ पे आ गई। अब फिर से जब हम are to करेंगे तो ये इसके साथ पेयर हो जाएगा, ठीक है। अब जब हम यू प्राइम करेंगे तो इस तरीके से हमने एक ब्लॉक बनाया और उसके बाद are to और ये हमारे यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। कुछ ऐसे ही सिमिलर हम अलग तरीके से ब्लॉक बिल्ड करेंगे अगले दो केसेस में। तो अगले तरीके में हम सबसे पहले यू प्राइम करके से यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद are to you to, तो हमारी वाइट लाइन यहाँ पे आ चुकी है। अब इस वाइट लाइन के साथ हम इसको कनेक्ट करेंगे, ये तीन मूव लगा के, एक दो और तीन। अब ये कनेक्ट हो चुका है। उसके बाद इसे रखेंगे यहाँ पे, जिससे हमारी ये एक लाइन बन जाए। इसके बाद आर प्राइम करके अब इसे you to करके यहाँ पे ले आएंगे, ये हमारा ब्लॉक कंप्लीट हो गया। और उसके बाद are to और ये हमारा सॉल्व हो चुका है। तो नेक्स्ट तरीका कुछ ऐसा है कि इसको हम रखेंगे यहाँ पे, उसके बाद R prime U two R prime U. उसके बाद देखो अगर हम आर प्राइम करेंगे तो ये इस तरीके से कनेक्ट हो गए, यू प्राइम करके ये हमारा एक ब्लॉक बन गया two by two by one का। और उसके बाद इसे इंसर्ट करते हुए हम इसे इसके साथ कनेक्ट कर देंगे कुछ ऐसे, आर यू टू और आर, और ये भी सॉल्व हो चुका है। तो नेक्स्ट तीन तरीके काफ़ी सिंपल है जो हम नॉर्मली इसे सॉल्व करते ही हैं। तो ये है कुछ इस तरीके से, हमने किया एफ प्राइम, फिर यू, फिर एफ, ये हमारे पेयर हो चुके हैं। इसको यहाँ पे लाके हम यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। अगला तरीका है, अगर हमने इसे ऐसे पकड़ा होता तो हम किस तरीके से करते, जैसे कि जब हमने इसे ऐसे पकड़ा था तो हमने किया था एफ प्राइम यू एफ, तो ये पेयर हो गए थे। तो हम इसको इधर से भी एक तरीके से यही कर रहे हैं, हमने किया एल प्राइम यू और एल, तो ये हमारा पेयर हो गया। उसके बाद यही you to करके हम इसे यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे इस तरीके से। और सेम चीज़ वही, अगर हमने इसे इस तरीके से पकड़ा होता तो हम इन दोनों को कैसे पेयर करते, हमने किया आर प्राइम यू आर और ये पेयर हो गया। फिर इसे यहाँ पे लाके इसे हम इंसर्ट कर सकते हैं तो इसको सॉल्व करने के नेक्स्ट दो तरीके कुछ ऐसे होने वाले हैं कि अगर हमारा ये वाला स्लॉट जो बैक राइट स्लॉट है वो अगर हमारा खाली है, वो भी हमारा सॉल्व नहीं हो रखा, तो हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो पहला तरीका है कुछ इस तरीके से, इसको रखो यहाँ पे और ये चार मूव लगाओ, आर प्राइम, फिर इस कॉर्नर को यहाँ पे ले आओ, यू आर यू प्राइम, और ये हमारे पेयर हो चुके हैं। अब हम इसको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। और इसको सॉल्व करने का जो अगला तरीका है उसमें हम बेसिकली की होल टाइप कुछ यूज़ करने वाले हैं। अगर आपको इस टेक्निक के बारे में पता है तो शायद आप इसको समझ ही गए होगे, अगर नहीं पता है तो मैं तो बता ही रहा हूँ। हम इसको कुछ इस तरीके से सॉल्व करेंगे कि पहले इसको भेजा यहाँ पे यू करके, फिर इस कॉर्नर को हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे, उसके बाद हम डी प्राइम करके इस वाले कॉर्नर को यहाँ पे ले आएंगे। अब इस एच को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और अभी हमने डी प्राइम किया था उसको वापस से रिवर्स करेंगे डी करके, और ये हमारा सॉल्व हो चुका है। अब जो लास्ट दो तरीके बचे हैं वो इस चीज़ के लिए होने वाले हैं कि अगर हमारा फ्रंट लेफ्ट स्लॉट खाली हुआ तो, तो अगर हमारा ये वाला स्लॉट खाली होगा तो हम इस पेयर को यहाँ पे किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, वो है कुछ ऐसा। हमने क्यूब को इस तरीके से होल्ड किया, हम पहले करेंगे आर, इस वाली फिंगर से एफ, फिर यू, इसी तरीके से एफ प्राइम, यू प्राइम से ये पेयर हो गया, और उसके बाद आर प्राइम, और ये लग गया। अब जो हमारा लास्ट तरीका है इस स्लॉट को यूज़ करके इसे यहाँ पे सॉल्व करने का, वो भी हम की होल का यूज़ करेंगे। तो की होल में हमने लास्ट टाइम क्या किया था, इस कॉर्नर को पहले यहाँ पे इंसर्ट किया, फिर इस वाले कॉर्नर को यहाँ पे लाए और फिर एच को इंसर्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इस कॉर्नर को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे, फिर इसको यहाँ पे लाएंगे और फिर एच को इंसर्ट करेंगे। तो मैं क्या कह रहा हूँ एक बार फिर से देखो, हम इनको पहले ले जाएंगे यहाँ पे, कॉर्नर को इंसर्ट करेंगे यहाँ पे, उसके बाद इस कॉर्नर को अब यहाँ पे लाएंगे डी करके, और फिर इस एच को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे ये तीन मूव लगा के, और फिर वापस से डी प्राइम किया और ये हमारा सॉल्व हो चुका है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज इस वीडियो में हमने कुछ अलग ट्राई किया, बेसिकली एक ही F2L Case को पकड़ा और उसके बहुत सारे सॉल्यूशंस देखे। इसमें से कुछ सॉल्यूशंस ऐसे थे जो काफ़ी अच्छे थे, जो अपने आप सॉल्व में यूज़ कर सकते हो। कुछ ऐसे थे जिनको यूज़ करने का कोई फ़ायदा है नहीं, वो बस सिर्फ इस वीडियो में इसलिए इंक्लूडेड थे क्योंकि जब मैंने भी वो पहली बार सॉल्यूशन देखे तो मुझे वो काफ़ी बढ़िया लगे कि ओ ये भी एक तरीका है, लेकिन मैं उनको भी अपने सॉल्व में कभी यूज़ करने नहीं वाला हूँ। तो वीडियो कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना कि कौन सा तरीका आपको अच्छा लगा। तो चलो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.